देखिए स्वाभाविक है कि न्यूट्रिचाज ग्लाइसन टैबलेट वा न्यूट्रिचाज ग्लाइसन प्रोडाइट से जुड़े आपके मिन में कई सवाल होंगे आईए ऐसे कुछ सवालों के जवाब जानते हैं तो पूछे आप लोग अपने सवाल अगर मुझे प्री डाइबेटीज हैं तो क्या मुझे निश्टित रूप से डाइबेटीज होंगी देखिए भारत में लगभग पौने आठ करोड प्री डाइबेटीक हैं और हर वर्ष इसमें से 5 से 10 प्रतिशत लोग डाइबेटीक हो जाते हैं अगर प्राक्रितिक हर्ब्स, निउट्रिशनल सप्लिमेंट, जीवन्षैली से जुड़ी आन्य सभी साथानिया ना ली जाएं तो इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि प्री डाइबेटीज व्यक्ति डाइबेटीज से पीडित हो जाएं सर मेरा आप से एक सवाल था बहुत इंपॉर्टिंट ही कि प्राक्रितिक हर्ब और निउट्रिशनल सप्लिमेंट लेने से बलड़ शुगर में कितनी कमें आ सकती है देखिए प्राक्रितिक हर्ब्स और न्यूटिशनल सप्लिमेंट दोनों हमारी रक्षक्रा के नियंतरन में मदद करते हैं लेकिन वास्तविक्स तर क्या होगा यह हमारी जीवन शहली, आहार और हमारी सक्रेता, हमारी व्यायाम करने की आक्तों इन सब पे निर्भर करेगा जितना जादा हम सक्री रहेंगे और साथानिया लेंगे, यह प्राक्रितिक हर्ब्स और न्यूटिशनल सप्लिमेंट उतना ही बेतर रक्षक्रा का नियंतरन करने में हमारी मदद करेंगे हर प्री डियप्टिक व्यक्ति को सुभा खाली पेट न्यूटिशार्ज ग्लाइसम टैबलेट चबा कर लेना चाहिए चबाने से इसकी उपलब्दता जगियों की बढ़ जाती है, हब उसकी उपलब्दता बढ़ जाती है साथ में एक स्कूप न्यूटिशार्ज ग्लाइसम पाउडर, प्रोडाइट पाउडर, दूद के गिलास में मिला कर उसके अंदर हमारे को जो स्वीटनर के सेशे साथ में फ्री पलब्द कराए गए हैं एक स्विटनर का सेशे उसमें मिला के उसको हिला करके अच्छे से पी लेना चाहिए ऐसा हमें तब तक करना चाहिए जब तक हमारा रक्ष शक्रा का बढ़ावास्तर समानिस्तर यानि 140 mg पर डेसी येटर से नीचे ना आ जाए समानियता 3-6 महिने में हमारे को ऐसे परिवर्पन महसूस होने शुरू हो जाएगा सर क्या नॉन डाबेटिक व्यक्ति भी न्यूट्री चार्ज ग्लाइसम टैबलेट और ग्लाइसम प्रोडाइट ले सकता है तो ये केवल प्री डाबेटिक व्यक्तियों को ही लेना चाहिए मेरा अगला स्वाल है कि डाबेटिस के बचाव के लिए नैचरल हर्ब्स और नुट्रिशनल सप्लिमेंट्स के अलावा हमें क्या-क्या साफधानिया बरतनी होंगी देखिए रोज सुभार नुटी चार्ज ग्लाइसम टैबलेट और नुटी चार्ज ग्लाइसम का शेक लेने के साथ-साथ हमारे को अपनी जीवन शैलिकी बदलना पड़ेगी हमारे को रोज जैसे 6000 कदम चलना चाहिए 200 सीडियां चलना चाहिए और अपने आम तोर पे हमें सक्रिय रहना चाहिए इसके अलावा साथ-साथ आहार में भी साभधानियां बरतनी चाहिए हम बहुत अधिक शक्तर से युक्त भोजन बहुत अधिक गरिष्ट भोजन फैट युक्त भोजन और बहुत जल्दी पचने वाले भोजन से हमें बचना चाहिए क्योंकि ये रक्ति शक्रा के स्तर को असंतुलित करते हैं सर, इन पड़क्ट्स को इस्तमाल करने के बाद कितने अंतराल के बाद ब्लाड शोर को टेस्ट करना चाहिए समान्यता एक सक्रिय व्यक्ति जो संतुलित अहर लेता है ज्यादा पैट और शकर नहीं खाता है उसको न्यूट्रिचार्ज ग्लाइसेम टैबलेट और न्यूट्रिचार्ज ग्लाइसेम प्रोडाइट से लाब होगा मुझे यानि उनके रख्षक्रा लेवल को बहतर प्रबद करा जा सके उनका बहतर नियंत्रन रहे तो उनको भी लाग मिलेगा अगर मेरे परिवार में डायबेटीज का इतिहास है और मैं प्री डायबेटिक हूँ तो क्या मुझे ये न्यूट्रिचार्ज ग्लाइसम टाबलेट लेने से इलाब हो सकता है जी बिलकुल अगर आपके परिवार में पहले से डायबेटीज का हिस्ट्री है और आप खुद भी प्रे डायबेटिक सिद्ध हो गा है फिर आपको हर हाल में न्यूट्रिचार्ज ग्लाइसम टेबलेड लेना ही चाहिए सर एक आखरी सवाल जो मैं बहुत टाइम से पूछना चाह रहा था कि सर हम सब लोग बचना तो चाहते हैं डाइबिटीस से लेकिन क्या जो निट्री चार्ज ने इतना शांदार प्रड़क्ट बनाया है इन सब से बचने के लिए थोड़े महंगे नहीं है सर देखिए हमारे को कभी भी किसी चीज का दाम ऐसे नहीं देखना चाहिए हमारे को यह देखना चाहिए क्या value for money हमें मिल रहा है डाइबिटीस के पूरी उम्र इलाज की क्या कीमत है डाइबिटीस की complications या डाइबिटीस के दुष प्रभावों की हम क्या कीमत चुकाते हैं दूसरी और न्यूट्रिचाज ब्लाइसन टैबलेट और टोडाइट में किस गुनवत्ता के nutritional supplement, किस गुनवत्ता का protein, किस गुनवत्ता के herbs और कहां-कहां से विग्यानिकों के सिद्ध कीवी चीजें लाके डाली गई है जो कुछ महीनों में ही आपको अपने रक्त शक्ता के स्थर के नियंतरन में मदद करके डाइबिटीस जैसे भयानक रोग से बचाने में मदद कर सकती है Sir, thank you very very much बहुत बहुत शुक्री है Sir तो आप लोग भी जुरूर समझ गे होंगे कि न्यूट्रिचाज ग्लाइसें टैबलेट और न्यूट्रिचाज ग्लाइसें प्रोडाइट और वैल्यू फर मनी ये वैल्यू फर मनी है तो इन दोनों को कहिए हाँ और प्री डैबलीज और डैबलीज को कहिए ना